आयुर्वीद समाधान में आपका आज स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो हमारे नुस्के होते हैं वो वैद्दियों की राय के मुताविक होते हैं इसलिए आप लोग चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें आप चाहते हैं कि नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो बैल आइकन को प्रेस कीजिए नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेंगे दोस्तो आज हम एप्रिकॉट की बात करेंगे जिसे हिंदी में खुबानी कहा जाता है खुबानी एक बीज युक्त फल होता है जो सूखने के बाद मेवा बनता है इस फल में कई प्रकार के बिटामिन्स और फाइवर्स होते हैं खुबानी अकेले ही लाबदायक नहीं खुबानी के बीज भी लाबदायक होते हैं खुबानी के इतने लाब हैं जिसकी आप कल्पना तक नहीं कर पाओगे खुवानी को ना सिर्फ फल के रूप में खाया जाता है बलकि खुवानी के बीज भी Immune सिस्टम को मजबूत करने में साहिक होते हैं खुवानी के बीज अबश्य खाएं इसे शरीर को ताकत मिलेगी तो आईए जान लेते हैं खोवानी के स्वास्थलावों के बारे में ये तिल की सेहत को सुधारता है खोवानी कॉलेस्ट्रोल को नियंत्रित करने में मदद करती है साथ ही इसे हिर्दय को रक्त प्रवाइद करने वाली धमनिया पूरी एक्षमता से काम करती है इसकार्थी ये है कि खुवानी का नियमित सेवन हिर्दय को स्वस्थ रखता है और कई हिर्दय रोगों से आपकी रक्षा करता है। बिटामिन A और एंटिय अक्षिडेंट आँखों की कोशिकाओं और उतकों के नुकसान की पूर्ति करता है। दोस्तों ये प्रतिरोधक शमता को मजबूत बनाता है। अगर आप बार बार बिमार होकर ठक चुके हैं तो खुवानी का सेवन कीजिए। शोज से प्रमानित हो चुका है कि खुवानी आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत रखने में मदद करती है। इसे आपकी सेहत सुधरती है और आप बेहतर उर्जा और च्छमता के साथ काम कर पाते हैं। आप अपने डॉक्टर से बात कर खुवानी को अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। दोस्तो ये बालों का भी ख्याल रखती है। असीर को दूर करने में भी बहुत लावकारी है। खुवानी के खाने से पेट के किड़े भी नस्ट हो जाते हैं। तो दोस्तो आपने देखा इस फल के कितने फाइदे हैं। दोस्तो आईरवेट समाधान जीवन जीने की एक पदती है जिसमें बताएगे इन उसके वैद्यों की राए के मताविक होते हैं। जीवन को नीरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेयर कीजिया आईरवेट समाधान। क्योंकि आईरवेट समाधान है हरू कनिदान।